इस रक्षाबंधन आप भी मेहंदी लगा रहे हो और सोच रहे हो कि आपकी मेहंदी कैसी रचेगी। आज मैं आपको एक ऐसा हैक बताती हूँ जिससे आपकी मेहंदी काली ही नहीं बल्कि इतनी काली हो जाएगी, इतनी डार्क हो जाएगी कि आपने सपनों में सोचा भी नहीं होगा। आज मैं रक्षाबंधन के लिए मेहंदी लगा रही हूँ। वैसे तो मैंने सोचा था पूरे हाथों में भर के मेहंदी लगाऊंगी, लेकिन मेरे पास टाइम की बहुत शॉर्टेज थी, जिस वजह से मैं पूरे हाथों में मेहंदी नहीं लगा पाई। बहुत ही हाफ से भी हाफ मैंने मेहंदी लगाई है, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ और मेरा ब्राउनी भी बहुत खुश है मेरे साथ बैठ के। मेहंदी की खुशबू सूंघते ही मुझे कुछ हो जाता है। सबसे अच्छी अगर मुझे किसी चीज़ की फ्रेग्रेंस लगती है तो वो मेहंदी की लगती है। सच में मन करता है बार बार सूंघते जाओ। यहाँ पर भैया मेरी मेहंदी एक हाथ में लगा रहे थे और दूसरे हाथ में मैं फ़ोन चला रही थी। काफ़ी मज़ा आ रहा था, साथ ही साथ मैं मेहंदी की फ्रेग्रेंस भी ले रही थी। लेकिन हम लड़कियां जब भी मेहंदी लगाती हैं हमें एक डाउट रहता है कि हमारी मेहंदी डार्क रचेगी या नहीं। बस मुझे भी यही डाउट था। एक हाथ में लग चुकी थी पीछे की साइड, अब बारी थी दूसरे हाथ की, तो मैं दूसरे हाथ पर भी मेहंदी लगवा रही थी और बहुत ज़्यादा खुश थी। देखो मेरे दोनों हाथों के पीछे मेहंदी लग चुकी थी, लग रही है ना बहुत सुंदर। काश मेरे हाथों में हमेशा के लिए मेहंदी ऐसी लगी रहे, मुझे बहुत अच्छा लगता है मेहंदी लगाना। वेल, अब बारी आई मेरी बहन की मेहंदी लगाने की। वो भी मेहंदी लगाने लग गई थी और उसके हाथों में देखो कितनी सुंदर लग रही है। सच में हम दोनों ने ठाना हुआ था इस बारी मेहंदी ज़्यादा लगाएंगे, लेकिन टाइम की कमी की वजह से हम ज़्यादा मेहंदी नहीं लगा पाए। आगे भी मैंने काफ़ी कम मेहंदी लगाई, लेकिन मैं खुश थी कि एटलीस्ट मैंने अपने हाथों में मेहंदी तो लगाई। यहाँ पर आप मेरे मेहंदी का डिज़ाइन अच्छे से देखें। फ्रंट का मुझे इतना खास नहीं लगा, लेकिन बैक का मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और मेहंदी लग चुकी थी मेरे दोनों हाथों में। अब बारी थी खाना खाने की। सबसे बुरा यही लगता है जब भी मेहंदी लगाई जाती है तो या तो खुजली बहुत लगती है या फिर भूख बहुत लगती है। तो यहाँ पर मुझे भूख बहुत ज़्यादा लग रही थी, तो मेरे भाई ने, मेरे प्यारे भाई ने मुझे खाना खिलाया। उसके बाद मैं घर पर वापस आ गई थी। यहाँ पर आपको हैक दिखाने के लिए, हैक के लिए आपको एक तवा लेना है, उसमें डालना है खूब सारा नमक यानी कि सॉल्ट। सॉल्ट डालने के बाद आपको उसको अच्छे से चलाना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद उसके ऊपर कुछ आठ नौ लौंग डाल देनी है। जब तक आपको लौंग की खुशबू ना आने लगे तब तक आप अपने हाथ को रखें ना। जैसे ही मुझे लौंग की खुशबू आने लगी मैंने अपने हाथों को तवे के ऊपर रख दिया। जी हाँ, ये ट्रिक बिल्कुल यूनिक है नमक और लौंग के साथ वाली। लौंग से तो हम सभी को पता है कितनी मेहंदी काली हो जाती है, लेकिन नमक के साथ अगर आप रखोगे तो काली के साथ साथ ऐसी काली होगी कि दस दिन तक छूटेगी नहीं और आप खुद परेशान हो जाओगे। यहाँ पर मैंने पाँच सात मिनट ऐसे ही तवे पर मेहंदी रखने के बाद आ गई थी बाहर। लेकिन मैं बता दूं, आप अपनी मेहंदी तब तक ना निकालें जब तक कि आप तवे पर उसको अच्छे से सेक ना ले। सेकने के बाद पाँच सात मिनट के बाद मैं बैठी और अपनी सारी मेहंदी को झाड़ने लगी कुछ इस तरीके से, क्योंकि मेहंदी की बन गई थी पपड़ी। तो मैंने मेहंदी को कुछ इस तरीके से क्लीन किया और फिर वेट किया कि जल्दी से जल्दी सुबह हो और मेरी मेहंदी डार्क हो जाए। लेकिन मैं सच बता रही हूँ, मेहंदी निकालने का ना मेरा बिल्कुल भी मन नहीं करता और मेरा मन अभी भी कर रहा था भैया को वापस बुलाऊं, अपने दोनों हाथों में फुल करके मेहंदी लगवा लूँ, लेकिन मेरे पास टाइम बहुत कम था। राखी भी कल है तो मैं कुछ कर नहीं सकती हूँ, लेकिन जन्माष्टमी में अगर सब कुछ अच्छा रहा तो मैं दोनों हाथों में फुल मेहंदी लगाऊंगी। आप भी ये हैक को करना और मुझे कमेंट्स में बताना कि वर्क किया या नहीं। बाय बाय। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। I love you all, bye.